कि नमस्कार मैं गुप्ते सुर्फ अंडे डिजीपी बिहार यह वीडियो इसलिए बना रहा हूं कि बहुत लोगों को कन्फ्यूजन है कि तीसरे चरण के लॉक्डाउन में साथ कुछ छूट है कोई छूट नहीं है कोई छूट नहीं है तीसरे चरण का लॉक्डाउन भी वैसे ही है जैसे पहले चरण का लॉक्डाउन था आम आदमी के लिए कोई छूट नहीं है केवल औरेंज जोन में कुछ कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी कुछ सरकारी कामकाज के लिए एलाउ किया गया है विशेज परिष्थिती में कोई दुकाने खुलने का संबन्धित जिरा प्रसासन गणे ले सकता है बाकि कोई दुकान नहीं खुलेगा कोई सौपिंग कॉम्पलेक्स नहीं खुलेगा कोई मौल नहीं खुलेगा कोई सिनेमा हौल नहीं खुलेगा कोई भी नाई के दुकान, सैलूं, तंबा कूपान, गुटकाश के दुकान, कुछ भी नहीं खुलेगी, स्कूल, कॉलेज, कॉंची निचूट, सब बंग रहेंगे, पहले ही कि तरह, इसलिए इस बात को अच्छी तरह समझना है, मोटर सैंक्रिपर, पास लेकर के सिर्फ एक आदमी ही चल सकता है, दो आदमी नहीं, और पास लेकर के गाड़ी में भी बहुत जरूरी काम से कहीं जाना हो, तो डाइबर के लावे सिर्फ दो आदमी बैटेंगे, जिससे जारा आदमी बैटी नहीं सकता, एक राज एक स्टेट से दूसरे एक जिले से दूसरे जिले में तो आप जाही नहीं सकते भी ना पास के बहुत जरूरी होने पर medical ground पर आपको पास issue होगा लेकिन उसमें भी ख्याल रहे डावर के लावे सिर्फ दूर आदमी अब छूट किसको है सभी प्रगार के मालवाहत बहान चलेंगे समगरीट होने वाले बहान चलेंगे और रक्षा सुरक्षा संबंधी आपात का लिंग से वाएं चालू रहेंगी और आवश्यक से वाएं चालू रहेंगी जैसे पहले चालू थी मदूर भारी शंख्या में आ हैं हमारे भाई बाहर से बहुत परिशानी से आ रहे हैं बहुत परिशानी बहुत कस्ट को उन्हें भोगा है जेला है उनकी पीडा से हम ऑगत हैं उनसे हाँ जोड़कर प्रात्ना करते हैं यहां जो व्यवस्था बन ही उसके अंसार सहयोग करेंगे सीमा पयाएंगे उनके उसके नियुक्त कहाने पीने की बहुत ही अच्छी व्यवस्था है सम्मान के साथ उनको उनके ब्लॉक में ले जाए जाएगा वहां करंटाय तों बना है वहां और रहेंगे खाएंगे पीएंगे और जितनी समय तक का समय बिताना है उतना बिता करके शुरच्षित अपने भरों को जाएंगे इसमें पूरी प्रसासंद का डॉक्र का स्वास्त से जुड़े हुए सभी कर्मचारियों का पूरा सहयोग करेंगे कहीं विवाद नहीं कहीं जंजट नहीं हमारे लोग भी बहुत कठिन परिखितियों में जान जोखिम में डाल करके काम कर रहे हैं आपकी हम्दर्दी है भी आपको बचाने के लिए इस देश को बचाने के लिए हम आपर दीकर रहे हमें करना है और पूलीस पर हमले उपर कोई भी अगर हमला करता है बहुत ही जगन्य अपराद है उनके साथ सक्त कानूनी कारवाई की जाएगी सैक्रों लोगों को जेल में भेजा गया है अब आदमें उनका गुंड़ा पंजी में भी नाम लिख दिया जाएगा ताकि आगे के लिए उनको बहुत परिशानी ह को और उसी तरह से सोचल मीडिया पर गलत पोस्ट करने वाले संपरदाय दंगा या फसाद की स्थीप आ करने वाले नफरत पहिंदाने वाले जो पोस्ट करेंगे और वाब्रों को करांगे चारशिट करेंगे इस पीडिक टायल कराएंगे सामपरदाय सद्वाव को किसी विहालत में बिहार में बगड़ने नहीं दिया जाएगा यह भीरों की धर्ती है सांती की धर्ती है इस धर्ती की गर्मा को बनाया रखने में हमारा सहयोग करें और बिहार की जनता को मैं प्रणा करता हूं कि आपके सोयोग से यह लॉक डाउन सफल हुआ है आपके सोयोग से अभी तक बिहार बचा है बचाएं आगे वाला समय और खत्रे का है बहुत खत्रा खामने है अगर आप अगले 15-20 दिन तक बिहार को बचा लेंगे तो हम सब बच जाएंगे बिहार बच जाएगा यह देश बच जाएगा